आजकल technology बहुत एडवांस हो गई है, ये तो आप सभी जानते ही हैं। पहले खाना ऑर्डर करने के लिए हमें रेस्टोरेंट को फ़ोन करके ऑर्डर देना पड़ता था और खाना डिलीवरी होने पर हम भुगतान करते थे। आजकल हम फूड डिलीवरी ऐप के ज़रिए खाना ऑर्डर कर सकते हैं। हम ऑर्डर को ट्रैक भी कर सकते हैं। ये बहुत आसान है। अब हमारे पास ड्रोन के माध्यम से भी खाना पहुंचाया जाता है। अब और उन्नति हुई है। हैरान है? आपने फिल्मों में लोगों को जेट पैक पहनकर उड़ते देखा होगा। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि जेट पैक पहने हुए फ्लाइंग डिलीवरी एजेंट द्वारा पिज्ज़ा डिलीवर किया जा रहा हो? क्या एक सपना है या हकीकत है? चौंकाने वाली बात यह है कि जून में ब्रिटेन में Glastonbury festival नामक पाँच दिवसीय समर फेस्टिवल मनाया गया था। बहुत सारे लोगों ने भाग लिया। वहाँ गायन, संगीत कार्यक्रम और बहुत सारे कैंप्स लगाए गए थे जहाँ लोगों ने गर्मियों का आनंद लिया। फेस्टिवल के दौरान कुछ लोगों ने Domino's से पिज्ज़ा ऑर्डर किया। जब उन्हें जेट पैक पहने डिलीवरी एजेंट से ऑर्डर मिला तो वे आश्चर्यचकित रह गए। लोगों को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। लगभग सभी डिलीवरी एजेंट मोटरसाइकिल या किसी अन्य माध्यम से ऑर्डर पहुंचाते हैं। ये बहुत ही अलग था। वो उड़ता हुआ आया। अद्भुत! ये डिलीवरी का कोई व्यापक तरीका नहीं है। ये सिर्फ एक प्रशिक्षण था। लोगों को यकीन नहीं हुआ और उन्हें इसे नकली मान लिया। लोग आश्चर्यचकित हुए और उन्हें ये बहुत अनोखा लगा। कुछ ने कहा कि वह कैप्टन अमेरिका, हल्क आदि जैसे अवेंजर्स का एक नया सदस्य है। पायलट जेट पैक पहनता है और उसके पास पिज्ज़ा को गर्म रखने के लिए एक बॉक्स है। फिर वह पिज्ज़ा पहुंचाने के लिए उड़ के जाता है। पायलट सबसे पहले स्टोर में दाखिल होता है। स्टोर का स्टाफ पिज्ज़ा को जेट पैक के डिब्बे में रखता है। जेट पैक में डिलीवरी एजेंट उड़ान भरता है और ऑर्डर पहुंचाता है और फिर से उड़ान भरता है। बहुत खूब, कितना अनोखा है, दिलचस्प। ये जेट पैक कस्टम निर्मित है। डिलीवरी एजेंट की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए इसे बनाया गया है और विशेष तकनीक शामिल की गई है जो पिज्ज़ा को गर्म रखती है।
हालाँकि ये सिर्फ एक प्रशिक्षण था। फेस्टिवल के कारण Domino's समय पर खाना नहीं पहुँचा सकता था और पिज्जा ठंडा हो जाता था। इसलिए वे इस अनोखे भविष्यवादी विचार के साथ आए। हमने कल्पना की कि ऐसा केवल फिल्मों में देखा जा सकता है, लेकिन अब ये असल जिंदगी में हो रहा है। दिलचस्प। माना जाता है कि ये सूट लाखों पाउंड का है। यदि ये सफल रहा तो भविष्य में इसका उपयोग किया जा सकता है। दिलचस्प है ना?